असलाम वालेकम इससे पहले इसका आस्तिन बनाना दिखाया था आपको अभी आस्तिन लागा कि आज पुरा फूरी कंपिलेट हो जाएगी वाहिए तो यह मुंड़ा कैसे लगाते हैं पहले हम यह हाथ की सुई से हम इसको कच्छा सिलाय मारें हैं इसको पक्का मसिन मारें हैं यह देखिए यह जो गुलाई है ना सिर्फ गुलाई एक इंच हम देंगे हैं एक इंच पर मारें आएंगा और यह अस्तिन का जो अस्तर है अंदर डाल देंगा है यह हम इसको ऐसे बैठाएंगे इस तरह बैठाएंगे और यह सुई से इस तरह टाकर लेंगे हैं अब इतना दूर यानि तीन इंच करिम में यहां पर रिंकल रहेगी आस्तिन इसमें हम रिंकल देंगे ताकि आस्तिन बनने हुआ अब अच्छा देखे हैं तो इस तरह हलक हलका इसमें रिंकल देंगे अब इसको क्या करेंगे अब इसको कि पल्ला को ऐसे पलट लेंगे अब इसको कि पल्ला को प्रिंच लेंगे हैं अब इसको कि पल्ला को प्रिंच लेंगे हैं करते हैं कर दो हाँ कि अब देख लेंगे पल्ला कितना लेकलणा एगां इसे बैठा के देखनेंगे जितना ताफ्यंगे यह ऐसे प्रकर लेंगे इसको है यो तो हाँ से कच्छा करते हुए है नो पुराँ सी लाइन मांने हुआ है कर दो कर दो कर दो कर कुछ ऐसा दिखेगा इसमें पैड लगेगी तो कुछ ऐसा दिखेगा अब बिल्कुल एस्ट्रेट गिरेगी यार मुल यह देखिए यह जो रिंकल है ना सिलाए मारते हुए मिलाना है हमको ताकि रिंकल बिल्कुल मेट जाए है ताब हम इसको आप पहले स्ट्रेचिंग मारें है कि इससी तरह से आपको दूसरा हस्तिन भी लगा लेना है अब यहां पर इस तरह से मिला लेना है ताकि रिंकल ना आए झाल रिंकल वे हाँ झाल अपर इसको पलटी माड़े कि uns इंगे सब्सक्रीजाओ years कि और अधो प्रस को प्रेस मारें एक किलिंग हो जाएगा अँब है तो आप क्या करेंगे हिस्मा संच फ़ले है हम इसमें पैड़ लगाएगे Gefine आइसे तरह से आपको दूसरा मुंड़ा लगा लेना आपको और इसके बाल पैड लगा लोना है इसका प्लानिंग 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 थोड़ा थोड़ा इसको छोड़ देंगे पैड को बस इतना ही सिलाए मार के छोड़ देना अब इसको कि बटी करके देखेंगे आप अब देखें अच्छा दीख रही है अब क्या करेंगे अब अस्तर को सिलाए मारेंगे इसका अंदर में जो अस्तर है इसको रिकाल लेंगे कि यहां पकड़ेंगे यहां पकड़ेंगे और यहां दूसरा अस्तिन से मैं हाथ डाला हूं इसको ऐसे पल्टी करके अभी यहां से शिलाई घुमाएंगे इसको कि अस्तर इस तरह सिलाई मारेंगे अस्तर में इस तरह आपको सिलाई मारना है और क्या करना है यह मसिन है यहां से यहां से यहां से यहां तक टाका मार देना है आपको कि अधर तक पर दाने मार से यहां पर विलकुल उपर सिलाइड दीखें और जोएंड के बीच में आपका अधर आपको अब कुछ ऐसा दिखेगा इस तीरी लगेगी तो यह बिल्कुल किलिंग हो जाएगा यहां पे जो रिंकल है किलिंग हो जाएगी क्या करेंगे अब इसको हम सबसे पहले यह नीची जो मैं इसको फोल्ड करके रखाऊ इसको जो फोल्ड करके रखाऊ मैं इसको ऐसे पल्टी करेंगे यहां एक साइड से इसको थोड़ा जिप्पाव है इसको फार लेंगे अब इसको यहां से अब यह थोड़ा सा बचा है यह थोड़ा सा है इसमें क्या है थोड़ा तुर्पे कर लेंगे तो यह अच्छा बढ़ जाएगी अब इसको इस तीरी मारेंगे यह फूगा हुआ है इस चिपक जाएगा अच्छा से कपर अपर से कुछ ऐसा देखेंगा अब इसको क्या करना है अब यहां पर तीन तीन बटन रहेगे एक यहां एक यहां यहां अब यह आज मेरा फूरा फूल कंप्लीट होगी इस टेकर विडियो अच्छी लगए तो लाइक करें चैनल पर पहली वाह सब्सक्राब करें कोई सवाले कमेंट करके बताएं अब यहाँ दिल्या करें ट्री वाह सब्सक्राब करें करें नहीं प्यान है मेरा विडियर उत्या मैं वप्झार मेरा फूल कि तेसल नहीं है अब अब यहाँ यहाँ अच्छी अप्वाल अब